हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो इस वीडियो में हम क्लास 9th का आपका जो साइंस का evening shift का क्वेश्चन पेपर है तो इसका हम सॉल्यूशन यानी कि आंसर की करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए खंड क का फर्स्ट क्वेश्चन, इसमें बोला था कि ग्रीष्म ऋतु में मिट्टी के बर्तन में रखा पानी किस घटना के कारण ठंडा हो जाता है? तो वाष्पीकरण के कारण। वाष्पीकरण के कारण गर्मियों में क्या होता है कि मिट्टी के बर्तन में जो पानी रखा होता है वो ठंडा हो जाता है। तो फर्स्ट का डी ऑप्शन आपका करेक्ट था। इसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन है कि सीमा ने एक प्राकृतिक गैस कंप्रेसिंग इकाई का दौरा किया और पाया कि गैस को तापमान और दबाव की विशिष्ट परिस्थितियों में तरल किया जा सकता है। दोस्तों के साथ अनुभव साझा करते समय वह भ्रमित हो गई, उसे उन परिस्थितियों के सही समूह की पहचान करने में मदद कीजिए। तो देखिए जो हमारा जो गैस होता है उसको तरल यानी कि लिक्विड में चेंज करने के लिए क्या होता है कि जो तापमान होता है उसको कम कर दिया जाता है और जो दाब होता है उसको बढ़ा दिया जाता है, यानी कि सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, निम्न ताप उच्च दाब। ठीक है, इसके बाद जो सेकंड के बाद थर्ड क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन सा पदार्थ टिंडल प्रभाव प्रदर्शित नहीं करता है? तो इसमें से नमक का विलयन जो है ये टिंडल प्रभाव प्रदर्शित नहीं करता है, यानी कि डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। और जो फोर्थ क्वेश्चन है कि फास्फोरस के एक अणु में कितने फास्फोरस के परमाणु होते हैं, तो इसका 4 होते हैं, यानी कि डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और इसके बाद जो नेक्स्ट है आपका फिफ्थ क्वेश्चन कि पोटेशियम सल्फेट का रासायनिक सूत्र क्या है? क्या होता है पोटेशियम सल्फेट का रासायनिक सूत्र? K2SO4, यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट है। और इसके बाद जो आपका सिक्स्थ क्वेश्चन है, हमें ये दिया गया है नाट्रियम यानी कि जो सोडियम और मैग्नीशियम है इसमें उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या। तो देखिए जो हमें यहाँ पर सोडियम के साथ 11 और मैग्नीशियम के साथ 12 दिया है, यही हमारा होता है प्रोटॉनों की संख्या, यानी कि 11 और 12 ये हो जाएगा सी ऑप्शन। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 7 की 3 प्रोटॉनों और 4 न्यूट्रॉनों वाले एक परमाणु की संयोजकता पूछी है। तो देखिए जो परमाणु होता है उसकी संयोजकता कैसे बताते हैं? इलेक्ट्रॉन से, और जितने एक परमाणु में प्रोटॉन होते हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, यानी कि इसमें 3 है तो इसीलिए इलेक्ट्रॉन भी 3 होंगे। तो 3 इलेक्ट्रॉन वाले जो पहला कोश होगा, पहले कोश में हमारे 2 इलेक्ट्रॉन होंगे और दूसरे वाले कोश में सिर्फ 1 बचा, क्योंकि 3 इलेक्ट्रॉन है, तो इसीलिए इसकी संयोजकता कितनी हो जाएगी? बाहरी कोश में 1 ही है तो यानी कि 1 इसकी संयोजकता हो जाएगी, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद इंग्लिश मीडियम में देखिए, जो हिंदी मीडियम में मैंने बताया था वही इंग्लिश मीडियम में भी राइट है। फर्स्ट का डी ऑप्शन बताया था एवापोरेशन। इसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन है, सेकंड का सी ऑप्शन बताया था, ये रहा हमारा। इसके बाद जो थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड का हमने ये साल्ट सॉल्यूशन यानी कि डी ऑप्शन था। और इसके बाद जो फोर्थ क्वेश्चन है, फोर्थ का भी ये डी ऑप्शन ही करेक्ट था, यानी कि 4। और इसके बाद जो फिफ्थ क्वेश्चन है, इसमें फिफ्थ का K2SO4 यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट था। इसके बाद जो सिक्स्थ क्वेश्चन है हमारा, सिक्स्थ क्वेश्चन का सी ऑप्शन करेक्ट था। और जो सेवेंथ क्वेश्चन है, सेवेंथ का बी ऑप्शन करेक्ट था। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 पर। किस कोशिकांग के पास अपना डीएनए है? तो माइटोकॉन्ड्रिया के पास जो होता है अपना खुद का डीएनए होता है, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट था। इसके बाद नाइन्थ क्वेश्चन है कि हृदय में किस प्रकार की पेशीय ऊतक पाई जाती है? तो हृदय में कार्डियक पेशी पाई जाती है, यानी कि बी ऑप्शन इसका करेक्ट था। और इसके बाद जो आपका 10th question है कि निम्नलिखित में से कौन सदिश राशि है? तो इनमें से विस्थापन हमारा सदिश राशि है। और 11th question है कि अगर कोई वस्तु किसी वृत्तीय पथ पर एक समान गति से चलती है तो कहलाता है, क्या कहलाता है? एक समान वृत्तीय गति कहलाता है, यानी डी ऑप्शन इसका करेक्ट था। इसके बाद 12th question देखिए कि रस्साकसी में यदि दोनों टीमें रस्सी पर बल लगाती है लेकिन रस्सी किसी भी तरफ नहीं चलती है तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा संतुलित बल के कारण होता है। तो संतुलित बल ये रहा ए ऑप्शन में, तो हमारा 12th का ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद 13, संवेग का मात्रक क्या है? संवेग का मात्रक हमारा ये होता है, यानी कि ए ऑप्शन इसका करेक्ट था। और यदि किसी वस्तु का द्रव्यमान पृथ्वी पर m है तो इसी वस्तु का द्रव्यमान चंद्र पर क्या होगा? तो ये हमारा m होगा, यानी कि सी ऑप्शन 14th का करेक्ट है। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 पर। तो यहाँ पर सबसे पहले इंग्लिश मीडियम में देखिए, जो मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 8 है इसका हिंदी मीडियम में जो ऑप्शन राइट बताया था वही इंग्लिश मीडियम में भी राइट होगा, यानी कि बी ऑप्शन माइटोकॉन्ड्रिया, और 9th का भी बी ही था, और 10th का हमारा सी था, ये रहा डिस्प्लेसमेंट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 11 जो है, क्वेश्चन नंबर 11 का डी ऑप्शन था, ये रहा डी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 12 का ए था और क्वेश्चन नंबर 13 का इसका भी ए ही था। इसके बाद आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 14 पर। क्वेश्चन नंबर 14 का एम यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, किसी वस्तु का द्रव्यमान m, संवेग p तथा गतिज ऊर्जा k हो तो निम्नलिखित में सत्य कौन है? तो इनमें से हमारा कौन सा सत्य है? ये नहीं है, ये हमारा सत्य नहीं है, ये सत्य है। K equals to PV upon 2, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा 15th का। और क्वेश्चन नंबर 16 है कि किसी वस्तु की चाल दुगनी हो जाए तो क्या होगा कि गतिज ऊर्जा 4 गुनी हो जाएगी, ये रहा बी ऑप्शन में। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 16 का बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 17 से क्वेश्चन नंबर 20 तक। तो इसमें हमारे अभिकथन और कारण, असर्शन और रीजन वाले क्वेश्चंस दिए गए थे। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, इसमें ए यानी कि अभिकथन दिया है, किसी रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान का नहीं सृजन किया जाता है और नहीं नष्ट किया जाता है। तो ये जो हमारा अभिकथन है, अभिकथन क्या है? ये तो बिल्कुल सही है कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान का न तो सृजन होता है और न ही विनाश यानी कि नष्ट किया जाता है, तो इसीलिए अभिकथन बिल्कुल सही है, अभिकथन सही बोला गया है। अब कारण देखते हैं, परमाणु द्रव्यमान को mg में मापा जाता है, ये गलत है।
रीजन हमारा गलत है, परमाणु द्रव्यमान को mg में नहीं मापा जाता, यानी कि अभिकथन सही है लेकिन कारण जो है ये गलत है, इसीलिए इसका हमारा जो है ये सी ऑप्शन पर टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर 17 का सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ए सही है लेकिन आर गलत है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, अभिकथन में दिया है कि पौधे में लचीलापन स्क्लेरेन्काइमा के कारण होता है, ये तो सही है। यह पौधों को कठोर एवं मजबूत बनाता है, तो ये भी सही है। जो पौधे में लचीलापन होता है वो स्क्लेरेन्काइमा के कारण होता है और ये पौधों को कठोर और मजबूत बनाता है, तो अभिकथन भी सही है, कारण भी सही है। और जो हमारा ये कारण है इस अभिकथन का सही एक्सप्लेनेशन यानी कि स्पष्टीकरण भी है, तो इसीलिए 18th का ए ऑप्शन हमारा करेक्ट था। ठीक है, देखिए ये रहा, ए और आर दोनों सत्य हैं तथा आर ए का स्पष्टीकरण है, तो क्वेश्चन नंबर 18 का ए ऑप्शन। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, अभिकथन में दिया है कि संतुलित बल किसी वस्तु की स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं करता है, तो क्या ये हमारा सही है? क्वेश्चन नंबर 19 का अभिकथन जो दिया है कि संतुलित बल किसी वस्तु की स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं करता है, तो ये तो सही है। कारण देखिए, संतुलित बल परिणाम में असमान और दिशा में विपरीत होते हैं, ये गलत है। हमारा जो अभिकथन है वो तो सही है लेकिन कारण गलत है, तो इसीलिए इसका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सी ऑप्शन ये रहा। ठीक है, इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 20 पर। इसमें अभिकथन दिया है कि अच्छी फसल के लिए फसल की वृद्धि के प्रारंभिक चरण में खेती वाले खेतों से खरपतवार हटाना आवश्यक है। तो ये बिल्कुल सही बात है कि अच्छी फसल के लिए फसल की वृद्धि के प्रारंभिक चरण में जो खेती वाले खेत होते हैं उनसे खरपतवार हटाना आवश्यक होता है, तो अभिकथन हमारा बिल्कुल सही है। और कारण में बोला है कि जेंथियम खरपतवार का एक उदाहरण है, ये भी सही है। जेंथियम हमारा क्या है, ये खरपतवार का एक उदाहरण है, तो इसीलिए हमारा अभिकथन और कारण दोनों सही है। लेकिन जो ये कारण है ये इस अभिकथन को एक्सप्लेन नहीं करता, यानी कि स्पष्टीकरण नहीं है, तो इसीलिए इसका हम बी ऑप्शन टिक करेंगे। यानी कि क्वेश्चन नंबर 20 का ये रहा बी ऑप्शन, ए और आर दोनों सत्य हैं तथा आर ए का स्पष्टीकरण नहीं है, तो इसीलिए क्वेश्चन नंबर 20 का बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद इंग्लिश मीडियम में भी वही ऑप्शन राइट है जो मैंने आपको हिंदी मीडियम में बता दिए। क्वेश्चन नंबर 15 का बी, क्वेश्चन नंबर 16 का जो है इसका भी बी ऑप्शन ही करेक्ट था, और क्वेश्चन नंबर 17 का मैंने बताया था सी, क्वेश्चन नंबर 18 का ए, क्वेश्चन नंबर 19 का सी और क्वेश्चन नंबर 20 का बी। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 21 से आपका खंड ख शुरू हो जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 21 में ये भी करा देता हूँ आपको। इसमें बोला है कि ए ऑप्शन में क्या दिया है, सबसे पहले बोला है कि निम्नलिखित को रासायनिक और भौतिक परिवर्तन में वर्गीकृत कीजिए। तो पहला दिया है मैग्नीशियम रिबन का जलना, क्या ये भौतिक परिवर्तन है कि रासायनिक परिवर्तन? तो मैग्नीशियम रिबन का जलना ये हमारा है रासायनिक परिवर्तन यानी कि केमिकल चेंज।
ठीक है, क्योंकि केमिकल चेंज क्या होता है, रासायनिक परिवर्तन, जिसमें गुण चेंज हो जाता है। तो मैग्नीशियम रिबन जो जलाते हैं तो ये हमारा एक रासायनिक परिवर्तन होता है। तो ए वाला जो है इसके आंसर में आपको सिर्फ रासायनिक परिवर्तन लिखना था। बी जो है बर्फ का पिघलना, तो बर्फ का पिघलना क्या है, ये एक भौतिक परिवर्तन है, फिजिकल चेंज है। ठीक है, तो बी के आंसर में आपको ये लिखना था कि भौतिक परिवर्तन। तो क्वेश्चन नंबर 21 हो गया। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 22 से नेक्स्ट वीडियो में हो सकेगा तो मैं आपको करा दूंगा। इस वीडियो में बस इतना ही, हमने सारे एमसीक्यू कर लिए हैं। आपके कितने मार्क्स बन सकते हैं, आपके कितने एमसीक्यू सही जाएंगे, मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताना, और इस वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।